नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब। मैं हूं aunindyo chakravarty. Crypto करेंसी की एबीसी आज हमारे टॉपिक, हमारा टॉपिक यही है क्योंकि आप जानते हैं कि भारत सरकार crypto करेंसी पर अंकुश लगा रही है, पाबंदी लगा रही है। सिर्फ कुछ crypto करेंसी रिकग्नाइज किया जाएगा और हो सकता है कि रिजर्व बैंक एक भारत का सरकारी औपचारिक अपना एक cryptocurrency सामने लेकर आए। लेकिन cryptocकरेंसी है क्या? आपने सुना होगा bitcoin है, ऐसे बहुत सारे cryptocकरेंसी है। दुनिया में लगभग साढ़े सात हजार ऐसे cryptocकरेंसी चलती है। पहली बात है, cryptocकरेंसी कोई ऐसा करेंसी नहीं होता है जो हम छू सके, वो नोट नहीं होता है, कॉइन नहीं होता है, लेकिन वो पूरा इंटरनेट या इलेक्ट्रॉनिक एक डिजिटल करेंसी है। और वो जब हम बैंक टू बैंक भी ट्रांसफ़र करते हैं तब भी हमारे दिमाग में रहता है कि अच्छा ये नोट के बराबर है, या एक डेबिट कार्ड होता है, क्रेडिट कार्ड होता है हमारे सामने। ऐसा कुछ cryptocकरेंसी में नहीं होता है। लेकिन क्या वो रुपए हो या डॉलर हो या ऐसा कुछ हो, उसकी जगह ले सकता है? क्या ले सकता है किसी जो हम करेंसी जानते हैं उसकी जगह ले सकता है? उसके लिए किसी भी करेंसी के आ, मतलब Crypto को अगर करेंसी बनना है तो उसको ज़रूरी क्या है? कोई भी करेंसी अगर उसको रुपए के तौर पे माना जाए, यानी कि पैसे के तौर पे माना जाए, तो उसकी ज़रूरत क्या होती है? पहली है कि पहले बात जो है कि सभी लोग उसको, उस पर भरोसा रखें, ट्रस्ट करें, आ, उस पर आस्था हो। जैसे कि आ, कोई भी करेंसी हो, पूरे समाज या इकोनॉमी में सभी को उसको मान्यता देनी ज़रूरी है, नहीं तो वो करेंसी नहीं चल सकती। दूसरी बात है कि एक बार में सिर्फ एक ही ट्रांजैक्शन हो सकता है, एक ही लेन देन खरीद फरोख्त का ट्रांजैक्शन एक बार में उस करेंसी से हो सकता है। तीसरी बात है कि आप घर पे करेंसी नहीं छाप सकते, उसको डुप्लीकेट नहीं कर सकते हैं, करेंगे तो आप जेल जाएंगे। तो पहले हम देखते हैं कि जब हम कहते हैं कि ट्रस्ट यानी कि आस्था करेंसी में, उसका मतलब क्या है कि सभी लोगों को एक इकोनॉमी में, एक समाज में उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। एक देश में अगर आप दुकान में जाएंगे, आप कहेंगे कि ये कितने का है, तो लोग कहेंगे आपको एक रुपए का वैल्यू देगा देंगे भारत में, और आप उसका पैसा देंगे तो वो आप वो चीज़ खरीद सकते हैं। तो करेंसी का वैल्यू और उस चीज़ का वैल्यू मैच करता है तो उतना पैसा आप देते हैं। आ, उस वो वैल्यू भी रिस्पेक्ट होना चाहिए, है ना? कि अगर कोई कहे कि ये डेढ़ सौ रुपये का सामान है तो आप सौ रुपये का और एक पचास रुपये का नोट देंगे तो वो मानेंगे कि ये डेढ़ सौ रुपये आपने उनको दिया है और उसके जगह पे आप सामान लेंगे। यानी कि वैल्यू को भी मानना ज़रूरी है समाज में। और इसीलिए ज़्यादातर किसी भी समाज में, किसी भी देश में, किसी भी इकोनॉमी में सरकारी बैक किया हुआ जो भी करेंसी हो वो सबसे ज़्यादा चलता है। दुनिया में कोई भी आप करेंसी ले लीजिए, हाँ bitcoin हो या ऐसा कोई भी करेंसी हो, वो सरकारी बैक नहीं हो, लेकिन उस पर मैं बाद में जाऊंगा, ठीक है।
दूसरी बात जो मैं कह रहा था कि एक नोट से एक बार में ही आप एक खरीद फरोख्त कर सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, आपके जेब में अगर एक सौ रुपए का नोट है तो आप उसको जब देंगे तो आपके पास वो वापस नहीं आएगा, वो किसी और के पास चला जाएगा। हाँ, घूम फिर के, फिर के हो सकता है जब आप कुछ बेचेंगे आपके पास आ जाए या आपके सैलरी में वही नोट आ जाए, लेकिन एक ट्रांजैक्शन में वो नोट सिर्फ एक बार ही चल सकता है और वो दूसरे जो आदमी है उसके पास चला जाता है, यानी कि नेक्स्ट आदमी के पास वो पास हो जाता है। इसको हम सर्कुलेशन कहते हैं और वो भी किसी और को देता है, ऐसे घूमता रहता है वैसे। और इसी तरीके से ये हमें हमारे लिए साफ होता है कि इसका दाम हर वक्त सेम रहता है, चाहे वो मेरे लिए सौ रुपया हो, अगले आदमी के लिए भी सौ रुपया सौ रुपये है, तीसरे के लिए भी ये सौ रुपये है और ये ट्रांजैक्शन इसको इंश्योर करता है। ठीक है, अब तीसरी बात क्या है? तीसरी ज़रूरी बात है कि इसको हम डुप्लीकेट नहीं कर सकते, यानी कि नोट आप घर पर छाप नहीं सकते हैं, आप छापना मुश्किल होता है। दूसरी बात है कि अगर आप छापेंगे ही तो आप जेल जा सकते हैं, पकड़े गए तो। और ये जो सरकारी मान्यता है कि सिर्फ सेंट्रल बैंक ही छाप सकती है, इससे भी मान्यता बढ़ती है। ये नहीं कि आपने घर पे छाप के आप ले आए और वो अगली बार नहीं चला। तो क्या cryptocकरेंसी ऐसा कर सकता है? क्या ऐसे पैसे क्या जगह ले सकता है cryptocकरेंसी? और इसके लिए वही तीन चीज़ें ज़रूरी है cryptocकरेंसी के लिए भी, कि लोग उसको ट्रस्ट करें। तीसरी बात है कि एक ट्रांजैक्शन में एक बार ही यूज़ हो, और चौथा तीसरा है कि उसको आप डुप्लीकेट नहीं कर पाए। लेकिन पहला जो ट्रस्ट वो तभी होगा अगर अगला सेकंड और थर्ड वो मान्य हो। और इसको मैं थोड़े आपको समझाता हूँ। सिंगल यूज क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि अगर कोई डिजिटल करेंसी है, आपने उस डिजिटल करेंसी को एक बार कंप्यूटर से किसी और को दिया, लेकिन आपके कंप्यूटर पे उसका कॉपी रह गया है ना, तो आप उसको फिर से किसी और को देके दूसरा चीज खरीद सकते हैं? जी नहीं, इसके लिए चलता है लेजर मेंटेन होता है, बही खाता। पूरे इंटरनेट में सभी के पास ये बही खाता चलता है और एक बार आप जब एक ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसका एक ई सिग्नेचर उसके साथ चला जाता है कि मैंने इसको ये पे किया है। वो दोबारा आप वही चीज फिर से यूज नहीं कर सकते। आप अगर उसका कॉपी बनाकर यूज करेंगे तो बाकी पूरे सिस्टम में जो बही खाता लेजर मेंटेन कर रहे हैं वो पकड़ लेंगे कि आपने ये जो किया है ये आ, फेक है, ये असल नहीं है, इसलिए आपका जो ट्रांजैक्शन है ये मान्य नहीं होगा। अब आप कह सकते हैं कि ठीक है, ई ट्रांजैक्शन इसमें क्या है, मैं तो घर में बैठ के बना सकता हूँ। हाँ, ये एक bitcoin या कोई भी cryptocकरेंसी का एक अजीब चीज़ है, कोई भी इसको बना सकता है, इसका कंट्रोल सेंट्रल बैंक के पास नहीं होता है। लेकिन एक बार अगर एक कॉइन या करेंसी जो ई का crypto करेंसी बने तो वो एक ही होता है, उसको डुप्लीकेट किया नहीं जा सकता है, क्योंकि उसका जो ओनरशिप होता है उस ओनरशिप के लिए दो की होते हैं। एक की आपके पास प्राइवेट की रहता है जिससे आप जब ट्रांजैक्शन करेंगे वो की ट्रांसफर होता है। दूसरा एक पब्लिक की है जिससे पूरे जितने भी लोग crypto करेंसी यूज कर सकते हैं वो वेरीफाई कर सकते हैं कि आपने जो यूज किया है वो आ, सही में एकमात्र कॉइन है और ऐसा कॉइन कहीं पे भी नहीं है। और कॉइन बनाने के लिए बहुत कम कंप्यूटर पावर की ज़रूरत होती है और कुछ मैथमेटिकल पजल होते हैं जिसको सॉल्व करना पड़ता है और वो कठिन होते हैं, लेकिन उसको वेरीफाई भी करते हैं लोग और वेरिफिकेशन आसान होता है। यही इस सिस्टम में बना हुआ है। तो जो जो लोग इसको बहुत कंप्यूटेशनल पावर लेकर बनाते हैं, माइन करते हैं, नए कॉइन बनाते हैं, उनको कुछ कॉइन फ्री में मिलता है। लेकिन इन कॉइन का जो टोटल अमाउंट है वो लिमिटेड है। 21 मिलियन bitcoin के बाद वो नहीं बढ़ सकता। और एक और चीज़ है कि जब bitcoin यूज़ होता है तो जिसने यूज़ किया है या जिसने ये कॉइन बनाना बनाया है उसका आइडेंटिटी उसमें एनकोडेड होता है। आइडेंटिटी मतलब ये नहीं कि आपका नाम, लेकिन आपका जो ई आइडेंटिटी है, डिजिटल आइडेंटिटी है, वो परमानेंटली उसमें एनकोड रहता है, इसलिए उसको आप डुप्लीकेट नहीं कर सकते। हाँ, लेकिन bitcoin का चक्कर है ये है कि ये ऊपर नीचे जाता रहता है। कभी ये सौ डॉलर है तो कभी पचास हज़ार डॉलर, कभी दो डॉलर, ऐसे घूमता रहता है। <coughs> उतना ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं होता है, लेकिन कुछ करेंसी ऐसे भी होते हैं, Crypto के करेंसी बहुत तेज़ी से एक दिन में 20 परसेंट, अगले दिन 8 परसेंट ऐसे गिरते रहते हैं। इसलिए ये पॉपुलर नहीं हुआ है, क्योंकि आज अगर मैंने आ, आपको कुछ चीज़ बेच दिया, आपने Crypto में मुझे पे किया, कल वो Crypto का दाम कितना रहेगा मुझे नहीं पता कि कल जाके उससे मुझे क्या मिलेगा। इसलिए एक्सचेंज के लिए, खरीद फरोख्त के लिए ये पॉपुलर नहीं हो पाया है। लोग इसको खरीद रहे हैं तो खरीद रहे हैं इसलिए कि ये एक इन्वेस्टमेंट है, जैसे स्टॉक मार्केट हुआ या गोल्ड हुआ, इसलिए इसको खरीद रहे हैं। और इसमें बहुतों ने बहुत पैसा बनाया। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि सभी लोग जो कहते हैं ना कि Crypto एंड में Crypto ही रहेगा दुनिया में, वो एक और चीज़ है, वो आखिर में वापस उसी पैसे में उसको कन्वर्ट करना चाहता है। कोई डॉलर में कन्वर्ट करना चाहता है तो कोई रुपये में, वो Crypto में वो रहने नहीं देना चाहता है वो पैसा। इसलिए ये जो ऊपर नीचे हो रहा है, इतने सारे Crypto आ गए हैं, करेंसी आ गए हैं, हर रोज़ कोई नया करेंसी निकाल रहा है, इसलिए लोगों को जो रिटेल इन्वेस्टर है, छोटा इन्वेस्टर है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए रेगुलेशन इसमें बहुत ज़रूरी है, ताकि वो उनको चीट ना किया जाए। और यही शायद पहला स्टेप है कि सबसे पहले सारे जितने Crypto है उन पर पाबंदी लगेगी, पहले भी हुआ है खैर ये, और उसके बाद कुछ रिकग्नाइज किया जाएगा और अगर लोग चाहते हैं तो उसको यूज़ कर सकते हैं। ये ये cryptocकरेंसी की एबीसी, ये एक बहुत कॉम्प्लेक्स मामला है, इसको और भी आगे समझाने के लिए आगे आने वाले एपिसोडों में भी हम इस पर ज़रूर चर्चा करेंगे। देखते रहिए NewsClick, इस शो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और लोगों को ज़रूर बताइए कि NewsClick वो देखे।